Hello Dosto Namaskar, आपको अपने Technical Braj चैनल पर आपका स्वागत है। टेक से रिलेटेड कहीं भी कोई भी दिक्कत हो तो नीचे कमेंट कर दीजिए। दोस्तों अगर आप भी indusind bank यूज करते हैं और जब आप इसमें लॉगिन करते हैं अपना एम पिन डालकर, ओके, तो आपके सामने ये एरर आता है, user sorry your user ID is locked, you can reset M PIN using forget M PIN option. तो इसको आप कैसे रीसेट कर सकते हैं, कैसे आप इसमें लॉगिन करेंगे, इसी के बारे में बताऊंगा। तो उसके लिए क्या करना होगा, सिंपल सी बात है, आपको ये लॉगिन वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक करना है। फिर आपको नीचे एक ऑप्शन दिखाई देगा फॉरगेट एम पिन, इस पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पे आपको चार ऑप्शन दिखाई दे रहा है। अगर आपके पास नेट बैंकिंग है तो आप रीसेट कर सकते हैं, अगर डेबिट कार्ड है तो रीसेट कर सकते हैं, क्रेडिट कार्ड है तो रीसेट कर सकते हैं, या कोई लोन लिए हैं तो आप उससे भी रीसेट कर सकते हैं। तो, तो मेरे पास दोस्तों इसका यहाँ पे इसका डेबिट कार्ड है जिसके थ्रू मैं रीसेट करने वाला हूँ। तो उसके लिए क्या करना होगा, यहाँ पे देख सकते हैं आपको डेबिट कार्ड पे क्लिक करना है। फिर यहाँ पे आपको अकाउंट नंबर डालना है। तो यहाँ पे मैं अपना अकाउंट नंबर डालता हूँ। यहाँ पे अकाउंट नंबर डालने के बाद आपको यहाँ पे डन करके यहाँ पे नीचे सबमिट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना कार्ड नंबर डालना है, ओके। उसके बाद यहाँ पे कार्ड का जो एक्सपायरी है वो डालना है, यहाँ पे ईयर डालना है, ये मंथ डालने के बाद सीवीवी जो कार्ड के जो पीछे रहता है वो डालना है। फिर यहाँ पे अपना एटीएम कार्ड का जो चार डिजिट पिन है जिससे कि आप पैसा निकालते हैं वो यहाँ पे टाइप करिएगा। उसके बाद यहाँ पे आप अपना डेट ऑफ बर्थ डाल सकते हैं, या अगर पैन कार्ड का नंबर है तो पैन कार्ड डाल सकते हैं। तो डेट ऑफ बर्थ भी डाल के आप आगे बढ़ सकते हैं। तो चलिए ये सब पूरा डिटेल मैं भरता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे मैं सारा डिटेल फिल कर दिया, ओके। यहाँ पे देख सकते हैं मैं यहाँ पे अपना एक कार्ड नंबर डाल दिया, फिर जो कार्ड का एक्सपायरी डेट था मैं अपना पिन डाल दिया, फिर यहाँ पे जो भी चीज़ है ये सब सारा डिटेल फिल कर दिया। उसके बाद यहाँ पे दो ऑप्शन था, या तो अपना डेट ऑफ बर्थ डालिए या तो पैन कार्ड डालिए। तो मैं यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ फिल कर दिया। उसके बाद यहाँ पे सबमिट में मैं क्लिक करता हूँ। जैसे ही मैं सबमिट पे मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे देख सकते हैं इसके थ्रू एक ओटीपी भेजा गया। अब जो मोबाइल नंबर आपका रजिस्टर होगा उस पर एक ओटीपी गया होगा, तो ओटीपी यहाँ पे दर्ज कर दीजिए, ओके। उसके बाद क्या करना है, यहाँ पे डन करके उसके बाद सबमिट पे क्लिक कर देना है। जैसे सबमिट पे क्लिक करेंगे तो ये आपसे पूछेगा कि ये आपका यूजर आईडी है, तो हम बोलेंगे हाँ। उसके बाद यहाँ पे बोला है छः डिजिट एम पिन सेट करने के लिए, तो आप यहाँ पे जो एम पिन बनाना होगा बना लीजिएगा। तो मैं यहाँ पे एम पिन सेट करता हूँ। दोस्तों जो एम पिन यहाँ पे डालिएगा वही एम पिन सेम यहाँ पे डालिएगा, छः नंबर का, ओके। उसके बाद यहाँ पे डन कर देना है, बस सबमिट पे नीचे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए your have been successfully reset हो गया एम पिन। अब यहाँ पे आराम से आप लॉगिन कर सकते हैं। तो चलिए जो यूजर आईडी वहाँ पे बताया गया था वो यूजर आईडी यहाँ पे डालिए। उसके बाद सबमिट पे क्लिक करिए। उसके बाद यहाँ पे जो एम पिन आप सेट किए थे उस एम पिन यहाँ पे डालिए। यहाँ पे मैं एम पिन वो डाल दिया। उसके बाद देखिए यहाँ पे ये ऐप मेरा सक्सेसफुली ओपन हो गया। यहाँ पे अकाउंट नंबर, बैलेंस वैलेंस सब कुछ दिखाने लग गया। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर फिर भी अगर दिक्कत होती है एम पिन रीसेट करने से जुड़ी तो आप नीचे ज़रूर कमेंट कर दीजिएगा।